नमस्कार, मैं हूँ नीता, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। चलिए मैं आज बनाती हूँ बच्चों की फेवरेट pizza. ये बहुत ही शानदार रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बनती है। ये है Bread Omlette pizza, ये बहुत इजी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने लिया है एक बॉल और मैंने दो अंडे इसमें तोड़ करके डाल दिए हैं और इसको अच्छे से फेंटना है ताकि ये काफ़ी फ्लफ़ी बन सके। तो इससे पहले मैंने डाला है इसमें थोड़ा सा नमक, काली मिर्च पाउडर और मिक्स हर्ब। अब इसको एक अच्छा मिक्स देना है। दो से तीन मिनट तक इसको फेंटना है ताकि ये फ्लफ़ी बन सके। और इसके बाद इसमें डालना है एक कटोरी दूध और दूध डालने के बाद इसको फिर से फेंटना है। दो से तीन मिनट तक इसको फेंट के अब मैंने पैन को चूल्हे पे रख दिया है और मैंने लिया है पालक, धनिया पत्ता, लहसुन की कुछ कली, मिर्ची, ब्रोकली, फूलगोभी, बीन्स, कैप्सिकम और प्याज सबको मैंने बारीक काट लिया है और मैं थोड़ा सा इसमें डालूँगी बटर। अब मैं इस बटर को थोड़ा सा पिघलाकर पैन को ग्रीस कर लूँगी और उसमें डालूँगी जो हमने सब्जियाँ चॉप करके रखे हैं, सारा मैं एक एक करके डाल दूँगी और इसको अच्छे से सौटे करना है दो से तीन मिनट के लिए। इस तरह हमने यहाँ पे सारी सब्जियाँ डाल दिया है और सारी सब्जियों को अच्छे से सौटे करना है एक से दो मिनट के लिए और इसमें तब तक डाल देती हूँ स्वादानुसार नमक, बस सब्जियों के हिसाब से डालना है, काली मिर्च पाउडर और हमने जो मिक्स Herbs लिया था वो भी यहाँ डालना है ताकि pizza बेस बनेगा तो उसमें ये थोड़ा सा फ्लेवर आ जाए, तो हमने वो भी डाल दिया यहाँ पे। ये देखिए। अब हमने जो दूध और एग का जो मिक्सचर तैयार किया हुआ है उसमें डालना है ब्रेड। तो मैंने लिया है यहाँ दो ब्रेड और उसको बारीक बारीक तोड़ लिया है, छोटे छोटे रफली तोड़ लिया है मैंने और उसको इसमें डाल दिया है और उसको मिला लेना है। आप यहाँ तीन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं, तो थोड़ा सा दूध आपको यहाँ बढ़ाना पड़ेगा ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और इस मिक्सचर को हमें जो सब्जी है उसके ऊपर फैला देना है, अच्छे से सेट करना है और इसको कवर करना है एक से दो मिनट के लिए। उसके बाद इसको पलट देना है। अब चारों तरफ से मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा बटर डाल दिया है ताकि अंदर से अच्छे से सिक जाए और इसका टेस्ट बहुत ही गजब का आता है। अब आपको यदि पलटने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसको एक प्लेट पे लें, पलट दें और इसको इस तरह से निकाल के फिर से पैन में डाल दें। इस तरह हमारा pizza बेस तैयार है। अब इस बेस के ऊपर लगाना है pizza सॉस, या फिर आप ले सकते हैं टमाटो केचप भी और इसमें थोड़ा सा मिक्स हर्ब मिला के लगा सकते हैं। और फिर प्लेस करना है मनपसंद सब्जियां। मैंने यहाँ लिया है टमाटर और कैप्सिकम। अब मैंने लिया है मोज़रेला चीज़ जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। आप यहाँ कोई भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। और इसके ऊपर मैं डालूँगी एक चीज़ स्लाइस। आप यहाँ किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं जो इजीली घर में हो वो डाल सकते हैं। मैंने यहाँ लिया है मिल्की मिस्ट का।
इसके छोटे छोटे टुकड़े करके इसके ऊपर फैला दें और थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दें मिक्स हर्ब या ऑरिगेनो और एक मिनट के लिए इसे कवर कर दें ताकि जो भी चीज़ है वो मेल्ट हो जाए। और देखिए कितना शानदार यहाँ पे मेल्ट हो गया है और बहुत ही सुंदर दिखता है। इसको इस तरह से आप प्लेट में निकाल लें। इस तरह हमारा शानदार Bread Omlette pizza बनके तैयार है। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको मीडियम आंच पे पकाना है। जब इसको पलटते उसके बाद आपको स्लो आंच पे पकाना है।
आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा बनता है। इसका टेक्सचर बहुत ही सॉफ्ट होता है, मुंह में डालते ही घुल जाता है। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।